Welcome to Network Kings.
So RIP stands for routing information protocol. Routing information protocol RIP को बोलते हैं और इस ये आईजीपी के अंदर आते हैं, यानी इंटीरियर गेटवे routing protocol. तो इंटीरियर गेटवे routing प्रोटोकॉल्स के अंदर कौन सा protocol है? डिस्टेंस वेक्टर है, मतलब डिस्टेंस वेक्टर protocol है। तो इट मीन्स ये बेलमैन फोर्ड एल्गोरिथम पे काम करता है। बेलमैन फोर्ड एल्गोरिथम एक था जो देखते हैं नियरेस्ट हॉप कौन सा है। अगर राउटर से तीन रास्ते हैं जाने के लिए और एक में, तो इसमें से सबसे अच्छा रास्ता रिप कौन सा चूज करेगा? जो बीच वाला है, क्योंकि उसमें सिर्फ एक राउटर आ रहा है बीच में, यानी एक हॉप दूर है, यानी नेक्स्ट हॉप एक हॉप दूर है, तो सबसे नियरेस्ट देखता है। तो जो मैं आपको आज बता रहा हूँ वो है routing information protocol version 1, यानी रिप वर्जन 1। तो रिप वर्जन 1 के बाद हम रिप वर्जन 2 करेंगे जो एडवांस है, इसके बाद आया था। तो रिप वर्जन 1 क्या करता है? सबसे पहले ओपन स्टैंडर्ड protocol है। इट मीन्स ये सिस्को के साथ साथ जूनिपर और दूसरे वेंडर्स के राउटर्स हैं तो उन पे भी काम करता है। इट मीन्स ये सिस्को के राउटर्स पे नहीं चलता है, सारे जितने भी डिवाइसेस है router, most of the routers पे ये काम करता है। इसके बाद एक क्लास फुल routing protocol है, यानी ये सबनेटिंग को सपोर्ट नहीं करता। अगर क्लास ए है तो उसे वो क्लास स्लैश एट समझता है, अगर आपने उसे स्लैश टेन या स्लैश इलेवन बनाया तो वो स्लैश एट ही समझेगा उसे, क्योंकि ये क्लासफुल routing protocol है, डजेंट सपोर्ट वीएलएसएम। तो अपडेट्स जो होते हैं इसके वो क्या होते हैं, ब्रॉडकास्ट करता है ये नेटवर्क पे। ये एक तरह से हब जैसे हमारा ब्रॉडकास्ट करता है वो डिवाइस है, बट ये protocol की बात कर रहा हूँ। तो ये अपडेट कोई भी जैसे इसको ये रिप का अपडेट करेगा तो इसको ब्रॉडकास्ट कर देगा, ओके इधर भी ब्रॉडकास्ट कर देगा, यानी सबको एक दूसरे सारे नेटवर्क में ब्रॉडकास्ट कर देगा। ब्रॉडकास्ट मतलब जो उसके नेबर भी नहीं, जो राउटर के ऊपर रिप भी नहीं चल रहा ना, उनके उनको भी रिप का पैकेट सेंड करेगा। तो इसका एक ड्रॉबैक यही है, क्योंकि रिप अगर नहीं चल रहा तो अननेसेसरी ट्रैफिक फ्लड क्यों कर रहे, तो इसलिए ये ब्रॉडकास्ट करता है। तो एडी वैल्यू इसका क्या होता है, 120। इसका एडी वैल्यू इतना ज़्यादा इसीलिए रखा गया है क्योंकि जो आपने देखा स्टैटिक का 1 होता है, ई आई जी आर पी का 90 होता है, एडी वैल्यू 120 का मतलब कि इतना भी अच्छा routing protocol नहीं है। अगर आप स्टैटिक चला रहे हो या ई आई जी आर पी चला रहे हो, ओ एस पी एफ चला रहे हो, तो वो सारी चीज़ें क्या है रिप से बहुत अच्छी है, क्योंकि उनकी एडी वैल्यू कम है। तो जिसकी जितनी एडी वैल्यू उतना ज़्यादा वो रिलायबल नहीं होगा। तो इसकी मैट्रिक क्या, हॉप काउंट। हॉप काउंट मैंने आपको बताया सबसे नियरेस्ट वाले राउटर को देखता है। तो मैक्सिमम रिप में आप कितने राउटर्स लगा सकते हो अपने राउटर।
अपने राउटर को रखने के बाद 15 हॉप्स बोलते हैं, यानी 15 हॉप्स यानी मेरे राउटर प्लस 15, यानी माय राउटर प्लस 15 नेबर्स। तो आप ऐसे लीनियर टोपोलॉजी में मैक्सिमम टू मैक्सिमम 15 राउटर लगा सकते हो, यानी टोटल अपने को मिला के टोटल राउटर्स नेटवर्क के अंदर 16। जैसे आप सेवनटीन्थ राउटर ऐड करोगे तो वो जो फर्स्ट वाले का राउट होगा वो सेवनटीन्थ पे नहीं जाएगा, क्योंकि इसका कंडीशन यही है कि हम maximum to maximum 16 routers connect कर सकते हैं। तो इसके बाद लोड बैलेंसिंग करता है फोर इक्वल पाथ्स पे। फोर इक्वल पाथ्स कैसे होंगे? जैसे एक रास्ता ये जा रहा है, एक ऐसे जा रहा है, एक ऐसे जा रहा है। अब ये देखो सारे एक जैसे राउट रास्ते हैं, क्योंकि सब में एक ही राउटर आ रहा है, चारों के चारों रास्ते एक जैसे हैं। तो रिप क्या करने लग जाता है ऑटोमेटिकली, एक पैकेट इधर से सेंड करेगा, फिर इधर से सेंड करेगा, लोड बैलेंसिंग करने लग जाता है। जब सेम अमाउंट ऑफ लिंक्स है, यानी सेम ट्रैफिक आ रहा है ना, अगर उसका अगर इक्वल पाथ है यानी एक जैसे पाथ्स हैं, तो लोड बैलेंस करने लग जाता है ऑटोमेटिकली, आपको कुछ नहीं करना। अगर आपने दो रास्ते सेम लगाया तो वो दोनों को यूज करेगा। तो इस चीज में अच्छा है, लोड बैलेंसिंग कर रहा है, ठीक है। बट स्टैटिक में आपको थोड़ा दोनों स्टैटिक देने पड़ते और उसमें कुछ और वेरिएशन करने पड़ते, तब जाके वो लोड बैलेंस कर। तो ये क्या होता है, रिप जो आता होता है आपका स्मॉल कंपनीज में यूज होता है, नॉट बट स्टैटिक से अच्छा। स्टैटिक आप पंद्रह राउटर पे लगाओगे बहुत ज्यादा कॉन्फ़िगरेशन करनी पड़ेगी, एक राउटर पे चौदह चौदह लाइंस की स्टैटिक routing करनी पड़ेगी, फोर्टीन कमांड्स देना पड़ेगा एक राउटर में। बट इसमें इतना कुछ ज्यादा नहीं है, सिर्फ अपने नेटवर्क को एडवर्टाइज करना है। नेटवर्क एडवर्टाइज का मतलब क्या होता है, जो मेरा नेटवर्क होता है ना वो मैं दूसरों को बताता हूँ, इस टर्म को एडवर्टाइज बोलते हैं। तो ये क्या करता है, routing टेबल आपका थर्टी थर्टी सेकंड्स के बाद एक्सचेंज करते हैं। तो जैसे दो राउटर है मेरे और मैंने रिप स्टार्ट कर रखा है, तो ये इसको थर्टी सेकंड के बाद अपडेट भेजेगा, ये इसको थर्टी सेकंड के बाद भेजेगा अपडेट। तो ये क्या करते हैं, थर्टी थर्टी सेकंड्स के बाद अपने routing टेबल एक्सचेंज करते हैं। क्या करते हैं, routing टेबल एक्सचेंज करते हैं। और इसके बाद एक और चीज होती है, जैसे इस नेबर से लिंक टूट गया और कोई रास्ता है जाने का या है या नहीं है कुछ पता नहीं है, तो इनवैलिड टाइमर क्या होता है, जैसे ही कोई मेरा मेन प्राइमरी लिंक डाउन हो जाता है तो वो कितना टाइम लेगा उससे दूसरा रास्ता अगर उसे मिल जाता है या नहीं मिलता है। टाइम है router waits to hear updates, मतलब कितनी देर तक उसको डाउन नहीं करेगा। वो सोचेगा शायद ये मेरा अप आ जाए, शायद मेरा अप आ जाए, तो थर्टी सेकंड्स और 180 सेकंड्स ये होता है और एक फ्लश टाइमर होता है 240 सेकंड्स। तो 30 सेकंड्स के बाद ये routing टेबल एक दूसरे को एक्सचेंज करते हैं। अब 30 से जैसी चलता रहा चलता रहा आगे टाइमर 180 तक गया तो 180 सेकंड्स तक ये वेट करेगा कि शायद ये अप आ जाए। अगर ये अप नहीं आता तो उसमें प्लस सिक्सटी जोड़ लो, 180 प्लस सिक्सटी, सिक्सटी सेकंड्स यानी पूरा 240, यानी 240 के सेकंड्स कितने होते हैं, 4 मिनट्स। तो 4 मिनट्स के बाद वो अपने routing टेबल से राउट डिलीट कर देता है। तो ये एक तरह से बहुत स्लो protocol अगर आप देखो तो। इनवैलिड टाइमर, यानी पहले तो 3 मिनट वेट करेगा कि शायद आप आ जाए, शायद आप आ जाए, पर 3 मिनट नेटवर्क में कितना बड़ा वो होता है। आजकल कंपनीज 99.99 डाउन टाइम मांगती हैं कि मैं एक सेकंड के लिए भी मेरा इंटरनेट डाउन नहीं होना चाहिए। और रिप के केस में अगर कोई नेबरशिप ऐसे अप डाउन हो गई है तो बहुत ज़्यादा ड्रॉबैक है, तो इसलिए रिप इतना ज़्यादा यूज़ नहीं होता क्योंकि बहुत स्लो routing protocol. बट आपकी कंपनी अगर एंटरप्राइज है, आपका इंटरनेट से कोई ज़्यादा वो नहीं है, इशू नहीं है, प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी है। बट मैंने जैसे बताया इंटरनेट तो आजकल हर जगह ज़रूरत है, तो इसलिए डाउन टाइम होना ही नहीं चाहिए। तो हम डाउन ना होने की बजाय हम अच्छे protocol चला सकते हैं। तो एडवांटेजेस क्या है आपकी रिप की, इजी टू कॉन्फ़िगर है, स्टैटिक routing जो और होती है आपकी कॉम्प्लेक्स टू कॉन्फ़िगर होती है, डिजाइन कॉन्स्टेंट्स नहीं है, यानी कि आपको ऐसे कुछ बनाना पड़ेगा, ऐसे राउटर लगाने पड़ेंगे, जैसे लगाने राउटर वैसे लगाओ, बट लीनियर अगर आपने राउटर कनेक्ट किए हैं तो ऐसे मैक्सिमम आप 16 राउटर्स लगा सकते हो। कॉम्प्लेक्सिटी नहीं है, लेस ओवरहेड है। लेस ओवरहेड का मतलब क्या होता है, जब भी राउटर के ऊपर ट्रैफिक आएगा और वो कितना टाइम लेता है प्रोसेस करके रिप में आगे सेंड करने के लिए, उसे ओवरहेड बोलते हैं। कि राउटर पे सीपीयू यूटिलाइजेशन तो नहीं बढ़ रहा, क्योंकि जितना अगर हाई ओवरहेड होगा तो हाई सीपीयू यूटिलाइजेशन होगा। लेस ओवरहेड, ओवरहेड मतलब वही कि, कि सरदर्दी कितनी है राउटर की, तो ज्यादा नहीं है, तो ये चीज है। तो डिसएडवांटेजेस क्या है, पहले तो ब्रॉडकास्ट करता है सबको 30-30 सेकंड के बाद, क्योंकि रिप वर्जन 1 क्या करता है, ब्रॉडकास्ट करता है और हॉप काउंट पे चलता है, तो ये भी ड्रॉबैक है। ये ये नहीं देखता कि बैंडविड्थ किसका अच्छा है, तो ये सिर्फ ये देखता है कि हॉप काउंट सबसे नियरेस्ट राउटर क्या है। 15 हॉप यानी टोटल 16 राउटर से आप ज्यादा कर नहीं सकते। और स्लो कन्वर्जेंस, कन्वर्जेंस का मतलब क्या होता है, अगर एक लिंक मेरा डाउन हुआ है कितना टाइम लगता है उसे दूसरे रास्तों पे मूव होने के लिए, तो उसमें भी क्या होना चाहिए, जैसे डाउन हुआ वैसे एकदम वेरी क्विकली इंस्टेंट अपडेट होके दूसरे रास्ते पे फॉरवर्ड हो जाना, ट्रैफिक हो जाना चाहिए। बट रिप के केस में ऐसा नहीं होता, बहुत ज्यादा स्लो कन्वर्जेंस है।
तो मेरा मैं डायग्राम बना रहा हूँ ऐसे कि मैं दो राउटर या तीन राउटर लूँगा। तो यहाँ पे मेरा एक लैन नेटवर्क है, यहाँ मेरा एक लैन नेटवर्क है, यहाँ मेरा एक लैन नेटवर्क है। तो अगर आप पैकेट ट्रेसर कर रहे हो तो आप लैन कॉन्फ़िगर कर सकते हैं, जीएनएस वगैरह और दूसरे सॉफ्टवेयर यूज कर रहे हो तो आप यहाँ पे सिर्फ लूप बैक बना, क्योंकि वहाँ पे स्विचिंग वगैरह और पीसी लगाना बहुत मुश्किल होता है जीएनएस में। तो बट पैकेट ट्रेसर ही मैं रिकमेंड करता हूँ सारे CCNA वाले स्टूडेंट्स को, क्योंकि उसमें आपके बेसिक्स अच्छे होते हैं। तो ऐसे मैं लैन नेटवर्क लूंगा तीन, फिर उसको हम कॉन्फ़िगर करेंगे। So let's go in configure.